नमस्कार साथियों, आप देख रहे हैं news today. अतिथि शिक्षक, संविदा कर्मचारी, रोजगार सहायकों की बड़ी खबर आ रही है कि नियमितीकरण का फैसला आखिर कब होगा। कैबिनेट कमेटी के अध्यक्ष मंत्री का बयान हम इस वीडियो में जानेंगे और नियमितीकरण का वादा पूरा होगा ऐसा कहा जा रहा है। सभी अतिथि शिक्षक, संविदा कर्मचारी एवं रोजगार सहायक जरूर देखें। दोस्तों, अभी तक आचार संहिता का बहाना और लोकसभा चुनाव का बहाना बनाया जा रहा था। अब चूंकि लोकसभा चुनाव कंप्लीट हो चुके हैं और तेईस तारीख को रिजल्ट जारी होगा और अधिसूचना जारी होते ही आचार संहिता भी हट जाएगी। उसके बाद देखते हैं कि अब मंत्री लोग किस स्पीड से और किस ढंग से कार्य करते हैं। तो आप बने रहें news today पर, सब्सक्राइब और बेल के आइकन पर क्लिक करके, ताकि आपको आने वाली हर लेटेस्ट खबर की जानकारी नोटिफिकेशन के माध्यम से मिल सके। वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो चलिए पूरी खबर को विस्तार से जान लेते हैं। Let's go. नहीं हो सकी कैबिनेट कमेटी की बैठक, संविदा कर्मचारियों के नियमितीकरण का फैसला लोकसभा चुनाव बाद होगा। संविदा कर्मचारी, अतिथि शिक्षक और रोजगार सहायकों को नियमित किए जाने का फैसला लोकसभा चुनाव होने के बाद की संभावना है। इनके नियमितीकरण के लिए गठित कैबिनेट कमेटी की बैठक एक माह में नहीं हो सकी। हालांकि सरकार लगातार यह भरोसा दिला रही है कि नियमितीकरण का वादा पूरा होगा। सरकार ने सहकारिता मंत्री डॉक्टर गोविंद सिंह की अध्यक्षता में कैबिनेट कमेटी का गठन किया था। इसमें मंत्री ओंकार सिंह मरकाम, प्रभुराम चौधरी और तरुण भनोट सदस्य हैं। कमेटी को नियमितीकरण के साथ कर्मचारियों के अन्य मसलों पर भी निर्णय लेना है। कमेटी के पास कर्मचारी संगठनों के सौ से अधिक सुझाव आ चुके हैं। राज्य में पौने दो लाख से अधिक संविदा कर्मचारी हैं। डॉक्टर गोविंद सिंह सहकारिता मंत्री एवं कैबिनेट कमेटी अध्यक्ष का कहना है कि सरकार संविदा कर्मचारियों को नियमित करने का वादा पूरा करेगी। सभी काम प्राथमिकताओं के आधार पर हो रहे हैं। तो दोस्तों देखते हैं, अब लोकसभा चुनाव निपट चुके हैं और तेईस तारीख को लोकसभा चुनाव का रिजल्ट भी जारी हो जाएगा। अधिसूचना जारी होने के बाद आचार संहिता भी हट जाएगी, क्योंकि अभी तक इन्होंने आचार संहिता का काफ़ी बहाना बनाया है मंत्री नेताओं ने। अब देखते हैं आचार संहिता हटने के बाद किस स्तर पर और किस स्पीड में कार्य होता है। आप बने रहें news today पर, सब्सक्राइब और बेल के आइकन पर क्लिक करके वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और आगे आपको ऐसी लेटेस्ट न्यूज़ मिलती रहे तो आप news today से जुड़ना ना भूलें। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।